का स्वागत है। कौन है ये समाज के ठेकेदार जिन्होंने इनके इंसान होने पर सवाल पैदा कर दिया है?
दलितों पर अत्याचार काफी समय से होते आ रहे हैं। दलित समाज आज़ादी के पहले से ही उत्पीड़न का शिकार हो रहे हैं और अब भी इन पर रोक नहीं लगी है। आए दिन सुनने में आता है कि आज फिर किसी पर हमला हो गया और फिर पता चलता है कि वो एक दलित समाज से था। हमलों का ये काफिला है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा है। हमले वही रहते हैं, बस घटना बदलती जाती है। ग्यारह जुलाई को भी कुछ ऐसा ही हुआ। चार दलित लड़कों को हमले का शिकार बनाया गया और उन्हें ये कहकर बुरी तरह पीटा और कार से बांधकर घसीटा गया कि वो गाय की चमड़ी को उतार रहे हैं। यानी गौरक्षा के नाम पर समाज के इन ठेकेदारों ने उन चारों लड़कों को बीच सड़क पर पीटा और ना ही सिर्फ पीटा बल्कि इन्होंने उन लड़कों को सड़क पर घसीटा भी।
दलित समाज के लोग सड़कों पर अलग अलग जगहों पर प्रदर्शन कर इंसाफ मांग रहे हैं। पूरे देश में आपत्तिजनक स्थिति पैदा हो गई है। आइए दिखाते हैं आपको।
जो शख्स इन लड़कों को बुरी तरह पीट रहा है, हम आपको बता दें कि ये आर एस एस से ताल्लुक रखता है। ये अपने आप को आर एस एस का कह रहा है। जी हाँ, इस शख्स का कहना है कि इन लड़कों ने पाप किया है और ये गाय की चमड़ी को उतार रहे थे, इसलिए इन लड़कों को इनकी करनी की सज़ा मिल रही है। ये शख्स खुद को गाय की रक्षा करने वाला बता रहा है और गौरक्षा के नाम पर इनको अपनी जुल्मों का निशाना बना रहा है। दलित पर हर रोज बढ़ते अत्याचारों से दलित समाज के लोगों के अंदर आक्रोश पैदा हो गया है। दलित समाज के लोगों का गुस्सा जैसे उबल रहा है। लोग जगह जगह विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं। जी हाँ, इतना ही नहीं, इस घटना के विरोध को लेकर कुछ लोगों ने तो आत्महत्या तक की कोशिश कर डाली। राजकोट शहर में पांच लोगों ने इस घटना का विरोध करते हुए जहर पीकर आत्महत्या की कोशिश की और वहीं दूसरी तरफ जाम कडोरना में दो युवकों ने भी जहर पी लिया। पूरा दलित समाज गुस्से की आग में जैसे जल रहा है और गुहार लगा रहा है इंसाफ की और मांग रहा है दलितों पर होने वाले जुर्म का इंसाफ। दलितों पर हो रहे अत्याचारों से परेशान ये दलित कह रहे हैं कि बस बहुत सह लिया, अब और जुल्म नहीं सहे जाते। और दलित शोषण के विरोध में समाज के दलित लोग अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, जगह जगह प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी प्रदर्शन के चलते राजकोट गोंडलो हाईवे को रोक दिया गया है। और यही नहीं, इन लोगों के विरोध की आग जैसे सर चढ़कर बोल रही है। इसी के चलते इन प्रदर्शनकारियों ने दो बसों में आग तक लगा डाली है।
इन लोगों का गुस्सा पहले तो बस पुलिस पर ही फूटा था, लेकिन अब इनका गुस्सा देश में आग की तरह फैल गया है और इंसाफ की गुहार लगा रहा है। कह रहा है कि अगर ये अत्याचार बंद नहीं हुए तो वो मरे हुए जानवरों को नहीं उठाएंगे।
दलित के विरोध की आग देश में फैल ही रही है, पर साथ ही देश की राजनीति भी गर्मा रही है। तो वहीं मायावती ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है।
दलितों का आक्रोश तो देश में दिख ही रहा है, पर इस घटना से राजनीति में भी काफी उथल-पुथल मची हुई है। इस घटना को बेहद ही शर्मनाक बताते हुए मायावती ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
मुझे इस मामले में सही तथ्यों की जानकारी दी और उसके बाद पार्लियामेंट का सत्र शुरू होने से पहले ही मैंने इस घटना को गंभीरता से लेते हुए तो प्रेस नोट जारी भी किया। पार्लियामेंट में तो ये मामला मैंने बाद में उठाया, इसको लेकर मैंने प्रेस नोट भी जारी किया और इसके साथ ही आ, मैंने इस मामले को अति गंभीरता से लेते हुए जिस दिन पार्लियामेंट सत्र, ये अब ये मानसून सत्र शुरू हुआ, पहले ही दिन, हालांकि मुझे बहुत दिक्कत गई जब इस मामले को मैंने उठाया तो सत्ता पक्ष की ओर से उन्होंने काफी बीच में अड़चने पैदा की, हंगामा किया, लेकिन फिर भी मैंने ये बात अपनी पार्लियामेंट के अंदर ये रखी। राज्यसभा में इसको पुरजोर तरीके से मैंने इस मामले को उठाया, मीडिया में भी मैंने इस मामले के ऊपर काफी कुछ बोला। लेकिन दुख की बात यह है कि जो विरोधी पार्टियां, चाहे कांग्रेस पार्टी है या और अन्य पार्टियां हैं, तो जब मैंने इस मामले को पार्लियामेंट के अंदर उठाया तो तब इनकी नींद खुली है।
इस घटना से अपनी छवि को बचाते हुए RAJNATH Singh ने क्या कहा, आइए जानते हैं।
उस पर जो कुछ भी मुझे कहना होगा मैं कहूंगा। मैं ये कह रहा था अध्यक्ष महोदया कि बारह तारीख को लौटने के बाद तुरंत उन्होंने मुझे टेलीफोन करके वो अपने रेजिडेंस पर बुलाया और बुलाने के बाद उन्होंने जहां अन्य घटनाओं की चर्चा की, उसके बाद शाम को उन्होंने इस घटना की जानकारी प्राप्त होने पर उन्होंने उसकी चर्चा की और उस पर बहुत ही इसको जहां कंडम किया उन्हें उन्होंने प्रधानमंत्री जी ने, मैंने देखा कि स्वयं इस घटना को लेकर वो बहुत ही दुखी थे, आहत थे।
घटना के नौ आरोपियों को हिरासत में ले लिया गया है और अब इस मामले की जांच हो रही है।
अब देखना ये होगा कि दलितों पर हो रहे अत्याचारों पर कब जाकर रोक लगेगी, कब इन दलितों को समाज में बैठे ठेकेदारों से आजादी मिलेगी। फिलहाल के लिए हमारे इस कार्यक्रम में बस इतना ही। समय के साथ चलते रहने के लिए देखते रहिए समाचार टाइम चौबीस। धन्यवाद।